अगले सप्ताह यानी 23 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी के दौरे पर होंगे। इसी दौरान तकरीबन हज़ार करोड़ से अधिक परियोजनाओं का तोहफा बनारस वालों को मिलने जा रहा है। इन सभी प्रोजेक्ट में सबसे अलग और खास है करीबन सवा तीन सौ करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला क्रिकेट स्टेडियम। ये बनारस के गंजारी राजा तालाब में बनने जा रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी अपने दौरे पर इसकी आधारशिला रखेंगे। इस स्टेडियम को जिस तरह से बनाया जा रहा है, उसमें काशी की संस्कृति के दर्शन होंगे। दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक बनारस को भगवान शिव की नगरी भी कहा जाता है। इसलिए स्टेडियम के निर्माण में शिव की भी झलक देखने को मिलेगी और गंजारी में बनने जा रहा वाराणसी का ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम काफ़ी लुभावना और आकर्षक होगा। इस स्टेडियम को खास तौर पर शिव में भी बनाया जा रहा है। स्टेडियम के डिज़ाइन की जो तस्वीरें अभी तक सामने आई हैं, उसके मुताबिक इसमें भगवान शिव से जुड़े हुए वस्तुओं के आधार पर ही डिज़ाइन होगी। स्टेडियम के सामने बनने वाले मीडिया सेंटर का डिज़ाइन भगवान शिव के डमरू की तरह होगा। डे नाइट मैच के दौरान मैदान को रोशन करने वाली फ्लड लाइट्स त्रिशूल के आकार की होंगी। PM मोदी के आगामी दौरे में करीब हज़ार करोड़ से अधिक परियोजनाओं का तोहफा बनारस वालों को मिलने जा रहा है। उनमें से एक स्टेडियम है, जिसकी लागत करीबन 325 करोड़ है। स्टेडियम का प्रवेश द्वार जिस आकार का बनाया जा रहा है, वे बेलपत्र की तरह दिखेगा। इसकी छत अर्ध चंद्राकार की होगी। इस स्टेडियम में तीस हज़ार लोग बैठ सकेंगे और इसे बनाने के लिए दो साल का समय अनुमानित है। काशी की संस्कृति झलक को दिखाने की इस स्टेडियम में पूरी कोशिश की गई है। छत भगवान शिव के माथे पर विराजमान अर्धचंद्र का स्मरण कराएगा तो फ्लड लाइट्स बाबा के त्रिशूल की याद दिलाएँगी। प्रवेश द्वार उसके आसपास को घाट की सीढ़ियों जैसे बनाया जा रहा है, जबकि मीडिया लाउंज डमरू जैसा दर्शाया जाएगा। इंटरनेशनल स्टेडियम के लिए 121 करोड़ रुपए में ज़मीन की खरीद की जा चुकी है और जल्द ही इसका निर्माण शुरू भी हो जाएगा। खेलों को बढ़ावा देने के लिए यूपी खेल प्राधिकरण भी इसके साथ ही बनाया जाएगा। इसी के साथ क्रिकेट स्टेडियम बनाने के साथ ही वाराणसी में बास्केटबॉल, कई अन्य जिलों में कुश्ती को बढ़ावा देने के लिए भी करार किया गया है। यूपी में खेलों की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद अब सजग हो चुके हैं। इस खबर पर आपका क्या व्यू पॉइंट है, हमें कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएँ, लेकिन तब तक के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।